हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। कैसे हो सब? तो लास्ट लेक्चर, लेक्चर नंबर थ्री में हमने ग्रेविटेशनल फोर्स तक पढ़ लिया था। तो आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे Electromagnetic force, और उससे पहले हम ग्रेविटेशनल फोर्स के कुछ पॉइंट्स जो हमारे लास्ट लेक्चर में रह गए थे उसको कवर करते हुए हम Electromagnetic force को आगे कंटिन्यू करेंगे। तो ये सब हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ लिया था, ग्रेविटेशनल फोर्स की प्रॉपर्टीज़ यहाँ तक हमने देख लिया था। तो हमने ये देख लिया था कि एक पॉइंट आप और वापस से रिवाइज कर लो कि हमने ये पढ़ लिया था कि ग्रेविटेशनल फोर्स जो दो ऑब्जेक्ट्स के बीच में लगता है वो एक पार्टिकल के एक्सचेंज से लगता है, उसको बोलते हैं ग्रेविटॉन्स। तो हम देखिए ये जो बातें हैं ये यूनिवर्सिटी लेवल की हैं, ग्रेविटॉन्स वाली। ये बस आपको एक पॉइंट याद रखना है, इसके पीछे का जो लॉजिक है वो बहुत ही कॉम्प्लेक्स है, तो मैं आपको एक शॉर्ट वे में, ईजी वे में बता रहा हूँ, तो आप ये समझिए। जो भी फील्ड फोर्स होते हैं जैसे ग्रेविटेशनल फोर्स, Electromagnetic force, क्योंकि ग्रेविटेशनल फील्ड होता है, मैग्नेटिक फील्ड होता है, इलेक्ट्रिक फील्ड होता है, तो इनके फील्ड के कारण जो फोर्सेज होते हैं वो फील्ड फोर्स कहलाते हैं, कॉन्टैक्ट फोर्स नहीं होते। हमने लास्ट लेक्चर, लेक्चर में पढ़ा था कि कॉन्टैक्ट फोर्स क्या होते हैं, जिनको हम कॉन्टैक्ट करके पुश या पुल करते हैं वो कॉन्टैक्ट फोर्स होते हैं। और फील्ड फोर्स क्या होते हैं, जो जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड में कोई चार्ज आ गया या ग्रेविटेशनल फील्ड में कोई मास आ गया तो उस पर कॉन्टैक्ट फोर्स ना लग के, क्योंकि फील्ड में लाया है वो, तो उस पर लगेगा फील्ड फोर्स। ये बात आपको पता है। और फील्ड फोर्स जो लगते हैं वो due to exchange of very small particle या माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल कह सकते हैं, उनके कारण होते हैं। और उन पार्टिकल्स को बोलते हैं, जैसे ग्रेविटेशनल फील्ड है तो उसके लिए रेस्पॉन्सिबल है ग्रेविटॉन्स, जो पार्टिकल हैं वो रेस्पॉन्सिबल हैं। और अगर Electromagnetic force है तो उसके लिए फोटॉन्स एक पार्टिकल होते हैं, वो रेस्पॉन्सिबल हैं। समझ में आई बात? किन किन फोर्सेस के लिए कौन कौन से कण जिम्मेदार हैं। तो ग्रेविटेशनल फोर्स क्यों हो रहा है? क्योंकि दो बॉडीज के बीच में कौन से पार्टिकल एक्सचेंज हो रहे हैं, तो आंसर है ग्रेविटॉन्स। Electromagnetic force क्यों रेस्पॉन्सिबल है? दो बॉडीज के बीच में कौन से पार्टिकल एक्सचेंज हो रहे हैं, तो आंसर है फोटॉन्स। ये क्लियर हुआ आपको? ओके, नेक्स्ट पॉइंट देखो। हम्म, so next point, the gravitational force is a conservative. The gravitational force is a conservative force. अब कंजर्वेटिव फोर्स क्या होता है? कंजर्वेटिव फोर्स ये होता है, जैसे आप एक बार समझिए, जैसे यहाँ एक मैं बॉक्स बनाता हूँ, ठीक है, आ, ओके, एक मैं मिटाता हूँ उसको, मैं वापस से नीचे से यहाँ पर एक मैं बॉक्स बनाता हूँ, ठीक है। इस बॉक्स को यहाँ पर एक पॉइंट मान लेते हैं ए, और यहाँ एक पॉइंट ले लेते हैं हम बी। इस बॉक्स को मुझे ए से बी तक ट्रांसफ़र करना है, ठीक है। तो मैं फोर्स लगाता हूँ इस पर और इसको उठाता हूँ और पकड़ के ऊपर रख देता हूँ, यहाँ पर रख दिया मैंने। तो आप बताइए कि जब मैंने बॉक्स को यहाँ से ऊपर ले जाकर रखा तो मुझे क्या करना पड़ा? तो आंसर है मुझे वर्क करना पड़ा। इस बॉक्स को यहाँ से यहाँ ले जाने में क्या करना पड़ा? वर्क करना पड़ा। कितना वर्क करना पड़ा? तो आंसर आता है, मान लो मैंने 50 जूल वर्क किया। ओके, ये 50 जूल वर्क मैंने किसके अगेंस्ट किया? तो आंसर है ग्रेविटेशनल फील्ड के अगेंस्ट किया, क्योंकि ग्रेविटेशन फील्ड कहाँ होता है? नीचे। कोई भी चीज़ ड्रॉप करते हो कहाँ जाता है? नीचे। ग्रेविटेशनल फोर्स की डायरेक्शन कहाँ है? नीचे। अर्थ कैसे अट्रैक्ट कर रही है? नीचे। और हम किसी बॉडी को पकड़कर कहाँ ले जा रहे हैं? ऊपर। तो हमने ग्रेविटेशनल फील्ड के अगेंस्ट वर्क किया, ये बात क्लियर हो गई? ओके। तो अब होता क्या है कि इस बॉडी पर जो हमने वर्क किया तो इसके पास एक पोटेंशियल एनर्जी आ जाती है, और जैसे ही हम इस पॉइंट से इसको छोड़ते हैं, इस पॉइंट से बॉडी को ड्रॉप किया तो वापस वो नीचे गिरेगी। उसके पास कितनी पोटेंशियल एनर्जी आ जाएगी? तो आंसर है जितना आपने वर्क किया, 50 जूल वर्क किया तो उसके बाद पोटेंशियल एनर्जी भी कितनी आ जाएगी? 50 जूल। ये वापस आप ड्रॉप करोगे तो वापस ये नीचे पहुंच जाएगी। तो इस बार जब आपने ड्रॉप किया तो ये बॉडी नीचे गई, इस बार वर्क कौन कर रहा है? आप कर रहे हो क्या वर्क इस बार? नहीं, आपने तो पिछली बार वर्क किया था जब आप बॉडी को नीचे से ऊपर ले गए थे। जब आपने बॉडी को ऊपर से छोड़ा, नीचे बॉडी आई, तो वर्क किसने किया है? तो आंसर है इस बार वर्क किया है ग्रेविटेशनल फोर्स ने। पिछली बार वर्क आपने किया था ग्रेविटेशनल फील्ड के अगेंस्ट, इस बार वर्क ग्रेविटेशनल फील्ड ने किया है in the direction of gravitational field. तो इस बार भी वर्क कितना होगा? 50 जूल, और वो भी नीचे डायरेक्शन में। तो अगर पूरे क्लोज पाथ में अगर हम टोटल वर्क काउंट करें कि जब बॉडी को हम ए से बी तक ले गए थे और बॉडी जब वापस बी से ए आई तो टोटल वर्क कितना आया? ज़ीरो आएगा। तो कंजर्वेटिव फोर्स वो फोर्स होते हैं जिनके लिए एक क्लोज पाथ में किया गया वर्क ज़ीरो होता है। जैसे क्लोज पाथ कैसे, जैसे ए से बी गए और बी से ए वापस आए ना, तो क्लोज पाथ हो गया ये। जहाँ से निकलो वापस वहाँ पर आ जाओ तो वो क्लोज पाथ होता है। तो कंजर्वेटिव फोर्स के फोर्सेस के अंदर क्या होता है कि क्लोज पाथ के लिए वर्क डन ज़ीरो होता है। ये बात क्लियर हो गई आपको? ओके। अब कंजर्वेटिव फोर्स कौन कौन से होते हैं? जो भी फील्ड फोर्स होते हैं वो कंजर्वेटिव फोर्स होते हैं। जैसे gravitation force conservative, electrostatic force conservative, electromagnetic force conservative, और मैग्नेटिक फील्ड मैग्नेटिक फोर्स भी कंजर्वेटिव। ये सारे फोर्सेस कंजर्वेटिव फोर्स होते हैं। नॉन कंजर्वेटिव फोर्सेस कौन होते हैं? एयर फ्रिक्शन। जैसे हम हवा में बाइक चला रहे हैं और सामने से हवा आ रही है तो हमें रोक रही है, एयर फ्रिक्शन।
या नॉर्मल फ्रिक्शन, हम किसी दो जो ऑब्जेक्ट होते हैं उनकी सरफेस इन कॉन्टैक्ट के बीच में जो फोर्स लगता है, फ्रिक्शन फोर्स सबको पता है, फ्रिक्शन फोर्स। वैसे ही वाटर में लगता है विस्कोसिटी। ये सभी फोर्स नॉन कंजर्वेटिव हैं। हम ये भी कह सकते हैं कि कंजर्वेटिव फोर्स में एनर्जी कंजर्व्ड रहती है, एनर्जी कंजर्व्ड, एनर्जी में लॉस नहीं होता है, और नॉन कंजर्वेटिव फोर्स में एनर्जी में लॉस होता है। तो ये थोड़ा बहुत सबको समझ में आ गया होगा, क्योंकि ये ये सारे टॉपिक जो है ना, conservative force, non conservative force, ये हमारे अच्छी तरह से हमारे टॉपिक हैं। विद डेफिनेशन मैं आपको बताऊंगा, विद एग्जाम्पल मैं आपको बताऊंगा, लेकिन अभी इसमें ये टर्म आ गई थी तो मैंने थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दिया, ठीक है। आगे हमारे वर्क एनर्जी एंड पावर है चैप्टर नंबर सिक्स, उसमें ये डिटेल में आएगा, तब हम और अच्छी तरह से इस पर बात करेंगे। तो अभी हम नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। कंजर्वेटिव फोर्स के बारे में थोड़ा बहुत आपको आइडिया हो गया होगा। नेक्स्ट पॉइंट है example of gravitational force. First example देखते हैं। It is the gravitational force that keeps the earth और any planet of the solar system in its orbit around the sun. तो सन के अराउंड जो सारे प्लेनेट घूमते रहते हैं वो किस फोर्सेस के कारण घूमते हैं? ग्रेविटेशनल फोर्सेस के कारण। अब होता क्या है कि सन के अराउंड जो प्लैनेट्स रिवॉल्व कर रहे हैं वो एक स्पेशल स्पेसिफिक ऑर्बिट में ही रिवॉल्व करते हैं। और उस ऑर्बिट में क्या होता है, देखिए किसी भी प्लेनेट को घूमने के लिए, सर्कुलर पाथ में रोटेट होने के लिए, रिवॉल्व होने के लिए सेंट्रीपिटल फोर्स की रिक्वायरमेंट होती है। किसी भी चीज़ को सर्कुलर मोशन करने के लिए सेंट्रीपिटल फोर्स की रिक्वायरमेंट होती है। तो प्लैनेट्स भी सन के अराउंड रिवॉल्व कर रहे हैं, किसकी रिक्वायरमेंट होगी? सेंट्रीपिटल फोर्स की। तो वो सेंट्रीपिटल फोर्स आता कहाँ से, कहाँ से है? तो आंसर है ग्रेविटेशनल फोर्स से आता है। कहने का मतलब अर्थ और सन को ले लेते हैं। अर्थ और सन के बीच में लगने वाला ग्रेविटेशनल फोर्स सेंट्रीपिटल फोर्स के इक्वल होता है, इसलिए अर्थ सन के अराउंड रिवॉल्व करती है। इसका भी एक्सप्लेनेशन कंप्लीटली हम ग्रेविटेशन चैप्टर में पढ़ पाएंगे, लेकिन अभी आपको ये बात ध्यान रखनी है कि भाई जो भी, अच्छा एक बात और मैं आपको कौन और बताता हूँ कि भाई सन और अर्थ में कौन बड़ा है? सन। छोटा कौन है? अर्थ। तो जो छोटा होता है वो रिवॉल्व करता है। अर्थ और मून में छोटा कौन है? मून। तो मून रिवॉल्व करेगा। इसके पीछे भी लॉजिक क्या है थोड़ा सा देख ही लेते हैं चलो, कि जैसे ये अर्थ है, हम अर्थ से, हम जैसे किसी हाइट पर खड़े होकर एक पत्थर फेंक रहे हैं, तो पत्थर फेंकेंगे तो वो ऐसे जाएगा और फिर ऐसे ज़मीन पे गिरेगा। कोई भी चीज़ हम जब मान लो हाइट पे, छत पे खड़े होकर आप कोई पत्थर फेंकते हो तो कैसे जाता है वो? यूँ जाता है ऐसे, और उसके बाद नीचे यूँ, नहीं, वो जाता है ऐसे यूँ ऐसे। तो ये प्रोजेक्टाइल पाथ फॉलो करता है वो। समझ में आ रही है बात? कोई भी हाइट से हम ऑब्जेक्ट को थ्रो करते हैं तो वो ऐसे ऐसे प्रोजेक्टाइल, इसको बोलते हैं प्रोजेक्टाइल मोशन, ये फॉलो करता है। अब क्या होता है कि आप इतनी हाइट से किसी चीज़ को फेंक रहे हो तो वो कैसे पाथ फॉलो करेगा? यूँ। तो एक तरह से हम ये कह सकते हैं कि मून और अर्थ के बीच में जो ग्रेविटेशनल फोर्स है वो इस तरह से लग रहा है, वो इस ऑर्बिट में है कि वहाँ उनके बीच में लगने वाला ग्रेविटेशनल फोर्स किसके इक्वल हो रहा है? सेंट्रीपेटल फोर्सेस के। ये देखिए, और इस तरह से मून रिवॉल्व कर रहा है around the earth. Okay, next point आता है we we remain on the surface of earth due to the gravitational force between the earth and us. अब एक बात आपने कभी सोची होगी कि जैसे हम यहाँ पर खड़े हैं मान लो, ठीक है, तो हम नीचे नहीं गिरेंगे, हम तो अर्थ की सरफेस पे खड़े हैं। लेकिन जो यहाँ खड़ा है तो आप सोचते होंगे वो तो नीचे गिर जाएगा क्योंकि वो तो ऐसे खड़ा है, वो तो नीचे गिर जाना चाहिए। तो मान लो इस समय इंडिया यहाँ है, ठीक है, और इसके अपोजिट एक कंट्री है, तो वहाँ वाले लोग तो सारे नीचे गिर जाएँगे आपके हिसाब से। लेकिन ऐसा होता नहीं है। अर्थ हमें अपने सेंटर की ओर अट्रैक्ट करती है। क्या करती है अर्थ हमें अपने सेंटर की ओर? जैसे हम यहाँ खड़े हैं तो अर्थ हमें सेंटर की ओर अट्रैक्ट करेगी। अगर हम यहाँ खड़े हैं तो अर्थ हमें सेंटर की ओर अट्रैक्ट करेगी। तो हमें ये नहीं लगता कि हम कहीं नीचे खड़े हैं या ऊपर खड़े हैं, हमें लगता है हम सरफेस पे खड़े हैं, क्योंकि कई जो लोग हैं वो यहाँ भी होंगे, कई यहाँ भी होंगे, तो सभी सेंटर की ओर अट्रैक्टेड हैं। यहाँ भी कोई खड़ा होगा तो सेंटर की ओर, तो अर्थ कहाँ अट्रैक्ट करती है अपन को? सेंटर की ओर, तो हम नीचे नहीं गिरते हैं। ये बात याद रखना, ये पॉइंट वैसे पता भी होगा आपको। ओके, तो इस पॉइंट को डिस्कस करते हैं। We remain on the surface of the earth due to gravitational force between the earth and us. Next point, okay, the various gases forming the atmosphere of the earth are held due to the gravitational force of the earth. देखिए, अर्थ के पास खुद का एटमॉस्फेयर है और इसी के कारण यहाँ पर हम रह पाते हैं और यहाँ पर लाइफ है, एटमॉस्फेयर है। और एटमॉस्फेयर के अंदर बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड का। अगर अर्थ का ग्रेविटेशनल फील्ड थोड़ा सा कम हो जाए, जैसे मून का ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन है 1.67 मीटर पर सेकंड स्क्वायर और अर्थ का ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन है 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। आप ये समझ लो कि मून का ग्रेविटेशनल फोर्स अर्थ से बहुत कम है, क्योंकि मून का मास कम है इसलिए ग्रेविटेशनल फोर्स कम है। वो आगे हम डिटेल में बातें करेंगे उसके बारे में। तो मून का मास कम तो मून का ग्रेविटेशनल फोर्स, ग्रेविटेशनल फील्ड कम, तो मून क्या करता है कि गैसेस को, जो चारों तरफ जो गैसेस है उनको अट्रैक्ट करके बाँध के नहीं रख पाता है, इसलिए मून के एटमॉस्फेयर है ही नहीं, और एटमॉस्फेयर नहीं है तो वहाँ पर लाइफ भी नहीं है। लेकिन यहाँ पर अर्थ में क्या है, अर्थ के पास ग्रेविटेशन फील्ड है तो वो गैसेस को होल्ड करके रख पाती है, और यहाँ पर एक एटमॉस्फेयर बना रहता है एक गैसों का, वेरियस गैसेस। तो देखिए यहाँ पे the various gases forming the atmosphere of the earth are held due to the gravitational force of the earth. Okay, clear होगी बात कि भाई अर्थ का ग्रेविटेशनल फील्ड फोर्स गैसेस का एक एटमॉस्फेयर बनाकर रखता है। नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, the moon orbits around the earth due to the gravitational force between the moon and the earth. ये देखिए आपको अर्थ दिख रही है और ये आपको मून दिख रहा है। जो भी हमने बात की कि अर्थ और मून के बीच में लगने वाला ग्रेविटेशनल फोर्स सेंट्रीपिटल फोर्स में कन्वर्ट हो जाता है और यहाँ पर मून रिवॉल्व करता है अराउंड द अर्थ. ये क्लियर हो गया पॉइंट आपको। और बच्चों जो आप नोट्स बना रहे हो उसमें ये डायग्राम्स, ये वाले एनिमेटेड डायग्राम बनाने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, ये केवल आपको समझाने के लिए बना रहा हूँ, ठीक है। ओके, तो नेक्स्ट पॉइंट आता है tides of the ocean occurs due to the gravitational force between the moon and ocean water. समुंदर में जो टाइड्स जनरेट होती हैं वो मून और अर्थ के बीच में ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण जनरेट होती हैं। कैसे, अब देखिए, मून अर्थ को, अर्थ क्या कर रही है, मून को अट्रैक्ट कर रही है, तो मून भी उतने ही फोर्स से अर्थ को अट्रैक्ट करेगा। ये बात अपन को पता है क्योंकि ग्रेविटेशनल फोर्स में एक्शन रिएक्शन पेयर बनते हैं। इसका मतलब अर्थ जितने फोर्स से मून को अट्रैक्ट कर रही है, मून भी उतने ही फोर्स से अर्थ को अट्रैक्ट कर रहा है। ये बात आपको पता होनी चाहिए। लेकिन मैंने आपको ये भी बताया था कि जिसका मास ज़्यादा होता है उसका एसेलरेशन कम होता है, उस पर उतने फोर्स का फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है। 40 किलो और 140 किलो वाले पहलवान का एग्जाम्पल आपको दिया था मैंने, तो 100 न्यूटन फोर्स से 40 किलो वाला पहलवान को दिक्कत होगी, लेकिन 100 न्यूटन फोर्स से 140 किलो वाले पहलवान को प्रॉब्लम नहीं होगी। वही यहाँ पर बात आ रही है कि यहाँ पर अर्थ जब मून को अट्रैक्ट कर रही है तो मून रिवॉल्व कर रहा है, लेकिन जब मून अर्थ को अट्रैक्ट कर रहा है तो अर्थ पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ रहा है। लेकिन एक छोटा सा इफेक्ट पड़ रहा है कि यहाँ पर मून जब अट्रैक्ट करता है अर्थ को तो अर्थ के जो ओशन है वहाँ पर इस तरह से देखो, ये देखो चढ़ाव आया ना, एकदम से देखो अट्रैक्ट हुआ ये, तो ये अर्थ की तरफ, मून की तरफ देखो ये अट्रैक्ट होकर थोड़ा सा मून की तरफ ऐसे टिल्ट हुआ, इससे टाइड्स जनरेट हो गई। ये चीज़ आपको दिख रही होंगी, देखो ये देखिए, ये अर्थ का जो ओशन है ये मून से अट्रैक्ट हो रहा है और इससे टाइड्स का फॉर्मेशन हो रहा है। तो टाइड्स कैसे फॉर्म होती हैं आपको इस डायग्राम से भी अच्छी तरह क्लियर हो गया होगा। अब देखिए यहाँ पर लो टाइड तब है जब मून बिल्कुल सामने नहीं है। मून जब यहाँ सामने है, इस समय अर्थ के इस पार्ट के सामने है, तो यहाँ पर हाई टाइड जनरेट होगी और जो पार्ट, जो पार्ट हम कह सकते हैं ट्रांसवर्स है, मतलब जो परपेंडिकुलर है यहाँ पर और यहाँ पर, यहाँ पर लो टाइड्स हैं और इस समय यहाँ पर और इसके जस्ट अपोजिट पार्ट पर हाई टाइड्स हैं। तो बस आप ये इतनी ध्यान रख लो कि टाइड जनरेट होती हैं, हाई टाइड और लो टाइड के बारे में तो इतना अपन को नहीं करना है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट आता है, it is gravitational force which has assembled the present planets, stars and galaxies. कहने का मतलब है कि पूरा यूनिवर्स मैंने आपको बताया था कि ग्रेविटेशनल फोर्स से ही बंधा है। सारे प्लेनेट, सन, स्टार्स सारे आपस में ग्रेविटेशनल फोर्सेस से बंधे हुए हैं। तो यही कह रहा है कि प्लेनेट, स्टार और गैलेक्सीज एक दूसरे से असेंबल हुए हुए हैं थ्रू ग्रेविटेशनल फोर्स। ओके, उसके बाद हमारा अब नेक्स्ट फोर्स आता है Electromagnetic force. इसके बारे में भी हम जनरल डिस्कशन अभी करेंगे। Electromagnetic force भी एक Fundamental force होता है जो ग्रेविटेशनल फोर्स से स्ट्रॉन्गर होता है, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्गर होता है। ग्रेविटेशनल फोर्स नेचर में सबसे वीकेस्ट फोर्स होता है, ठीक है। कुछ एग्जाम्पल भी हम आगे लेंगे, आपको क्लियर हो जाएगा। तो Electromagnetic force के भी दो पार्ट होते हैं, एक तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, एक मैग्नेटिक फोर्स। Electromagnetic फोर्सेस का जो, जैसे ग्रेविटेशनल फोर्स के लिए फंडामेंटल पार्टिकल क्यों था कि भाई ग्रेविटेशनल फोर्स क्यों प्रोड्यूस होता है मास के कारण, ये बात आपको क्लियर थी ना कि gravitational force due to generate due to mass. किसी के पास मास है तो या तो वो ग्रेविटेशनल फोर्स किसी पे अप्लाई करेगा या एक्सपीरियंस करेगा। वैसे ही Electromagnetic force के लिए जो फंडामेंटल पार्टिकल है वो चार्ज है। तो अगर किसी के पास, किसी बॉडी के पास चार्ज है तो या तो वो इलेक्ट्रिक फील्ड, इलेक्ट्रिक फोर्स या इलेक्ट्रिक, Electromagnetic force अप्लाई करेगा या वो एक्सपीरियंस करेगा। ये बात आपको क्लियर हुई? ओके, तो Electromagnetic force दो टाइप के होते हैं, electrostatic force and magnetic force. जब चार्जेस रेस्ट में होते हैं तब वो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स एग्जर्ट करते हैं और जब वो मोशन में आते हैं तब वो मैग्नेटिक फोर्स एग्जर्ट करते हैं। क्लियर होगी बात? सबसे पहले हम पढ़ेंगे इसका इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स वाला पार्ट। एक बार इसको यहाँ रखें, एक बार यहीं रखते हैं।
इलेक्ट्रोस्टैटिक वाला पार्ट करते हैं सबसे पहले। द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन और repulsion between two electric charges और charge bodies is known as electrostatic force. देखिए, दो चार्ज बॉडी के बीच में रिपल्शन फोर्स भी लगता है, अट्रैक्शन फोर्स भी लगता है। उस रिपल्शन और अट्रैक्शन फोर्स को ही हम बोलते हैं electrostatic force, forces between charge bodies. Okay, electrostatic force is the interaction between charges at rest. Charges at rest, इसका मतलब है कि अगर दो चार्ज रेस्ट में होंगे और उनके बीच में जो फोर्स लगेगा या तो उसी को बोलेंगे इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। जो मोशन में आएँगे तब इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स नहीं लगेगा। इलेक्ट्रो का मतलब होता है बेसिकली, तो इसको इलेक्ट्रोस्टैटिक को आप दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हो, इलेक्ट्रो प्लस स्टैटिक। इलेक्ट्रो मतलब चार्ज, स्टैटिक मतलब रेस्ट। तो इसके अंदर चार्जेस एट रेस्ट ही रहते हैं। इलेक्ट्रोस्टैटिक का मतलब आपको दिमाग में बिठा के रखना है चार्जेस एट रेस्ट। इसको ऊपर खिसकाते हैं, रुको, ओके। अब electrostatic force between Q1 and Q2 separated by a distance R in air is directly proportional to the magnitude of charges Q1 and Q2 and inversely proportional to the square of distance between them. इसका मतलब सुनिए, जैसे ग्रेविटेशनल फोर्स था वैसा का वैसा सिमिलर है। ग्रेविटेशनल फोर्स में क्या होता था, F directly proportional to M one M two, यहाँ पर हो जाएगा Q one Q two, Q यहाँ पर चार्जेस हैं, क्यू वन बॉडी वन पर चार्ज, क्यू टू बॉडी टू पर चार्ज, और inversely proportional to square of the distance. तो जो भी forces square of the distance के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं, कहने का मतलब आपको ये बात क्लियर हुई क्या कि F directly proportional to one upon R square. इसका मतलब ये होता है देखिए कि ये दो चार्ज हैं, इनकी बीच की डिस्टेंस अभी वन मीटर है, एक बार एज्यूम करो, और फोर्स लग रहा है एट न्यूटन। कितना फोर्स लग रहा है? आठ न्यूटन। अब हमने इनकी बीच की डिस्टेंस कर दी टू मीटर, तो फोर्स कितना डिक्रीज हो जाएगा? डिस्टेंस कितनी इंक्रीज हुई? टू टाइम्स, एक से दो हो गई, एक मीटर थी पहले, अब कितनी होगी? दो मीटर। फोर्स कितना लग रहा था? आठ न्यूटन, तो फोर्स कितना लगेगा अब? तो आप कहोगे डिस्टेंस डबल हो गई, फोर्स हाफ हो जाएगा। नहीं, फोर्स जो कम होगा वो डिस्टेंस के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा। कहने का मतलब डिस्टेंस कितनी इंक्रीज की? टू टाइम्स, तो फोर्स कितना डिक्रीज होगा? फोर टाइम्स। पहले था एट न्यूटन, तो उसमें फोर का डिवाइड करो, अब हो जाएगा टू न्यूटन। क्लियर हुई बात?
इस, इसको बोलते हैं इनवर्स स्क्वायर लॉ, जो इस प्रिंसिपल पे काम करते हैं कि अगर दो चीज़ों के बीच की डिस्टेंस इंक्रीज होगी थ्री टाइम्स, कितनी इंक्रीज हुई? थ्री टाइम्स, तो फोर्स कितना डिक्रीज होगा? नाइन टाइम्स। इसका स्क्वायर करना है आपको। अगर दो चार्जेस के बीच की डिस्टेंस इंक्रीज हुई फोर टाइम्स, अब डिस्टेंस कितनी इंक्रीज होगी? पहले एक मीटर था, अब कितना हो गया? चार मीटर। कितनी इंक्रीज हुई? फोर टाइम्स। स्क्वायर करो फोर का, सिक्सटीन। फोर्स कितना डिक्रीज होगा? सिक्सटीन टाइम्स। समझ में आई बात? तो डिस्टेंस के स्क्वायर करो आप, उतना फोर्स कम होगा। इसको बोलते हैं इनवर्स स्क्वायर लॉ। तो ग्रेविटेशनल फोर्स भी इसी प्रिंसिपल पे काम करता है और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स भी इसी प्रिंसिपल पर काम करता है। ओके, उसके बाद चलते हैं। इसके बाद स्टेटमेंट तो आपको पता होगी इसकी ना, कि हम लिख सकते हैं electrostatic force directly proportional to the product of charges on body one and body two and inversely proportional to the square between them. तो इनको जो inversely proportional to the square between them होते हैं, इनको बोलते हैं इनवर्स स्क्वायर लॉज। तो ग्रेविटेशनल फोर्स भी इनवर्स स्क्वायर लॉ था, यस, Electromagnetic force भी इनवर्स स्क्वायर लॉ है। अच्छा, ये बात देखिए आपको क्लियर हो जाएगी। ये Q1 और Q2 बेटा देखो दोनों पॉजिटिव चार्जेस हैं, दिख रहे हैं? Q1 भी पॉजिटिव है और Q2 भी पॉजिटिव, तो देखिए दोनों एक दूसरे को रिपेल कर रहे हैं। ये जो F12 है ये किस पे लग रहा है? ये F, ये चार्ज वन पर लग रहा है और लगा कौन रहा है? टू। थोड़ा सा इसको बड़ा करके दिखाता हूँ आपको, ये देखिए यहाँ पे देखिए, ये देखो दोनों पॉजिटिव चार्ज है ना बेटा, ये भी पॉजिटिव और ये भी पॉजिटिव। तो यहाँ पर कर क्या रहा है कि जो चार्ज Q2 है वो Q1 पर फोर्स लगा रहा है ऐसे, और Q1 Q2 पे फोर्स लगा रहा है ऐसे। तो यहाँ पर जो F21 लिखा हुआ है इसका मतलब है कि force on charge Q2 due to Q1, और यहाँ पर F12 का मतलब है force on charge Q1, force on charge Q1 due to Q2। जो पहले लिखा होता है उस पर फोर्स लगता है और बाद वाला फोर्स लगाता है। अब देखिए यहाँ पर एक बॉडी है पॉजिटिव चार्ज, एक बॉडी है नेगेटिव चार्ज, तो ये दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, ये बात आपको मालूम है। अब Q1 क्या करेगा, Q2 को अट्रैक्ट करेगा, तो इस बार Q।